नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल study 4win में। और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं sandhi के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को। आप जानते हैं कि आपका कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, अगर आपकी hindi लैंग्वेज है तो उसमें आपके sandhi से रिलेटेड क्वेश्चंस जरूर पूछे जाते हैं। तो आज के वीडियो में हम यही क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। इसमें आप प्रैक्टिस करेंगे और देखेंगे आपका ये चैप्टर कितना तैयार है। कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताइएगा कि आपने कितने प्रश्नों के उत्तर सही दे पाए। अगर आपको नोट्स चाहिए हों तो आप इन नोट्स को दिए हुए नंबर से ले सकते हैं। नंबर है nine four nine six three six nine three five six. इस नंबर पर कांटेक्ट करके आप नोट्स ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का अपना टॉपिक। पहला क्वेश्चन है, दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को क्या कहा जाता है? तो उसे हम sandhi कहते हैं। sandhi कितने प्रकार की होती है? तो sandhi आपकी तीन प्रकार की होती है, स्वर, व्यंजन, विसर्ग। दयानंद में प्रयुक्त sandhi का नाम क्या है? तो जो दयानंद में प्रयुक्त sandhi है वो कौन सी है? दीर्घ sandhi है। ठीक है, दया धन आनंद। मेनली जब एग्जाम्स में देखा जाता है तो आपसे क्वेश्चंस यही पूछे जाते हैं, एक शब्द दे दिया जाता है और पूछा जाता है कि इसमें कौन सी sandhi है, कौन सा samas है, प्रयुक्त samas का नाम बताइए, प्रयुक्त sandhi का नाम बताइए या प्रयुक्त sandhi का सूत्र बताइए। इसी तरीके के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, तो आपको उसी तरीके की प्रैक्टिस करनी है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, कपीस में प्रयुक्त sandhi कौन सी है? तो इसमें आपकी दीर्घ sandhi है, कपिधन ईश कपीश। नेक्स्ट है, सदैव में प्रयुक्त sandhi कौन सी है? तो इसमें है सदा धन एव सदैव, तो ये आपकी स्वर sandhi है। नेक्स्ट है आपका, इनमें कौन स्वर sandhi का उदाहरण है? तो इसमें जो आपका पवन है वो आपका स्वर sandhi का उदाहरण है। पो प्लस अन पवन, ये अयादि sandhi में आता है जो कि स्वर sandhi के अंतर्गत आती है। निम्नांकित में से कौन सा शब्द वृद्धि sandhi का उदाहरण नहीं है? आपको बताना है कौन सा नहीं है। तो जो आपका गुरुपदेश है, ठीक, वो आपका वृद्धि sandhi का उदाहरण नहीं है। और मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है sandhi की ट्रिक का, कि आप sandhi को कैसे सिर्फ देखते ही पहचान सकते हैं। अगर आपको नियम ना भी याद हो, आपको नहीं पता है, आपको कंफ्यूजन है कि कब आ मिल आ आ मिलने से बड़ा आ बनता है, कब ई मिलने से मात्रा बड़ी होती है, कब ऐ होता है, कब ऊ होता है। अगर आप इन सारी चीज़ों को लेके कंफ्यूज हो और आपके sandhi के क्वेश्चंस गलत हो जाते हैं तो वो वीडियो हमारा अवेलेबल है प्लेलिस्ट में, आप देख सकते हैं, ट्रिक है उसमें। तो उस ट्रिक के अकॉर्डिंग भी अगर आप चलेंगे तब भी आप इस प्रश्न का सही उत्तर दे सकते हैं। उसमें ट्रिक ये है कि जो वृद्धि sandhi होती है, वृद्धि sandhi को आप देखते ही कैसे पहचान सकते हैं, दो मात्राएं होती हैं शब्द में। तो देखिए इसमें देखिए, सदैव वृद्धि sandhi, जलौध दो मात्राएं वृद्धि sandhi, परमौदार्य दो मात्राएं वृद्धि sandhi, लेकिन यहाँ पर गुरुपदेश में सिर्फ एक ही मात्रा है तो यही आपका सही उत्तर हो जाएगा। ये 95% आपकी काम करती है ट्रिक जो है, लेकिन जैसा कि आपको पता है कि कुछ अपवाद तो होते ही हैं, तो उन अपवादों को छोड़कर, क्योंकि वो स्पेसिफिक वर्ड्स होते हैं उनमें ये ट्रिक काम नहीं करती है, लेकिन 95% आप ऐसे शब्दों को पहचान सकते हैं उस ट्रिक के माध्यम से। तो वो वीडियो आप ज़रूर देखिए, बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से दीर्घ संधि युक्त पद कौन सा है? ठीक, तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन डी, दैत्यरी। ठीक, दीर्घ संधि युक्त आपको बताना है तो इसमें है दैत्यरी। पवित्र में प्रयुक्त संधि का नाम आपको बताना है तो वो है अयादि संधि, जो कि स्वर संधि है। नेक्स्ट है आपका इत्यादि का संधि विच्छेद बताना है तो इत्यादि का संधि विच्छेद क्या है? इति धन आदि इत्यादि, तो ऑप्शन डी इसका सही होगा। अगला है निरर्थक का संधि विच्छेद, तो निरर्थक का संधि विच्छेद क्या होगा? निः धन अर्थक निरर्थक, विसर्ग संधि का उदाहरण है। धरेश का संधि विच्छेद बताना है तो धरेश का जो संधि विच्छेद है वो है धराधन ईश। निराशा का संधि विच्छेद क्या होगा? तो निराशा, निराशा में क्या आ जाएगा? ये आपकी विसर्ग संधि है, तो इसकी जो संधि विच्छेद बनेगा वो बनेगा निहि धन आशा निराशा। ठीक, जो विसर्ग है वो निर में बदल जाएगा, रा आ जाएगा और ये निराशा आपका बन जाएगा। नेक्स्ट है महोष्ण का संधि विच्छेद क्या है? तो महोष्ण का जो संधि विच्छेद वो है महाधन उष्ण। आशीर्वाद का संधि विच्छेद क्या है? तो आशीर्वाद आपकी विसर्ग संधि है, तो इसमें होगा आशी धनवाद, आशीर्वाद। महेश का संधि विच्छेद क्या है? महेश का संधि विच्छेद है महाधन ईश। सन्मति का सही संधि विच्छेद क्या है? तो सन्मति सत धन मति सन्मति, तो इसमें ऑप्शन डी जो है वो सही उत्तर होगा। अगला है अन्वय का सही संधि विच्छेद क्या है? तो वो है अनुधन आय, यानी पहला ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। परोपकार में प्रयुक्त संधि का क्या नाम है? तो परोपकार, पर धन उपकार, परोपकार, ये आपकी गुण संधि का उदाहरण है। ठीक, अगला है निम्नांकित में कौन सा शब्द स्वर संधि का उदाहरण है? तो जो आपका मनवंतर है ये स्वर संधि का उदाहरण है। निश्चल का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो निश्चल का होगा निधनचल, विसर्ग संधि है, ये इसका सही उदाहरण हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसमें विसर्ग संधि है? जो आपका क्वेश्चन नंबर 22 है, इसमें आपको बताना है कि किसमें विसर्ग संधि है। तो ऑप्शन बी जो है आपका निश्चल, अभी हमने ऊपर डिस्कस किया निधनचल निश्चल, तो इसमें आ जाएगी आपकी। सप्तर्षि का सही संधि विच्छेद बताना है तो सप्तर्षि का सही संधि विच्छेद होगा सप्त धन ऋषि। नेक्स्ट है तपोवन में प्रयुक्त संधि का नाम, तपोवन में कौन सी संधि है?
तो तपोवन में विसर्ग संधि है, तपः धनवन तपोवन। नेक्स्ट है आपका स्वागत में प्रयुक्त संधि का नाम आपको बताना है। तो स्वागत का संधि विच्छेद बनेगा सुधन आगत स्वागत, और इसमें उका वा बन रहा है तो यहाँ पर आपकी यण संधि हो जाएगी। अगला है आपका दिगंबर में प्रयुक्त संधि का नाम क्या है? तो दिगंबर में आपकी जो प्रयुक्त है वो है व्यंजन संधि, और इसका जो संधि विच्छेद होगा वो होगा दिक प्लस अंबर, ठीक है। और इस वाली संधि में क्या होता है जी, जो आपकी व्यंजन संधि है इसमें जो वर्ग का पहला वर्ण होता है वो उसी वर्ग का तीसरा वर्ण बन जाता है जब हम उसका संधि करते हैं। तो फिर यहाँ पर आपका क्या होगा, दिक धन अंबर, तो का जो है वो इसके तीसरे वर्ण यानी गा में बदलेगा तो दिगंबर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से किसमें स्वर संधि है? तो क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का सही उत्तर होगा रजनीश, इसमें आपकी स्वर संधि है, रजनी धन ईश रजनीश, तो ये आपकी स्वर संधि हो जाएगी। नेक्स्ट है प्रत्युपकार का संधि विच्छेद क्या है? तो प्रतिधन उपकार प्रत्युपकार, तो इसका आपका जो सही उत्तर होगा वो होगा प्रतिधन उपकार। गायक का सही संधि विच्छेद क्या है? तो गय धन अक गायक अयादि संधि। अभिषेक का सही संधि विच्छेद क्या है? तो अभिषेक का सही संधि विच्छेद है अभिधन शेख अभिषेक। नेक्स्ट है यद्यपि में प्रयुक्त संधि कौन सी है? यदि धन अपि यद्यपि, तो सही है यण संधि, ठीक है। उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा है वो शब्द जिसमें स्वर संधि है? तो इसमें है महोदधि, ठीक है, इसमें है महाधन उदधि महोदधि, इसमें स्वर संधि है। नेक्स्ट है आपका पवित्र का सही संधि विच्छेद क्या है? तो पो धन इत्र पवित्र। मनोयोग का सही संधि विच्छेद आपको बताना है, तो वो है मनः धन योग विसर्ग संधि मनोयोग। नेक्स्ट है प्रत्येक का सही संधि विच्छेद क्या है? तो ऑप्शन ए ही इसका सही है, प्रतिधन एक प्रत्येक, ठीक। गिरीश का सही संधि विच्छेद, तो गिरीश का सही संधि विच्छेद है गिरिधन ईश गिरीश। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका नायक में प्रयुक्त संधि का नाम आपको बताना है। नय धन अक नायक, ये अयादि संधि है जो सरसंधि के अंतर्गत आती है। अगला क्वेश्चन है चंद्रोदय में प्रयुक्त संधि का नाम, तो चंद्रोदय में चंद्रधन उदय चंद्रोदय, तो ये आपकी गुण संधि हो जाएगी, ठीक है। अगला है यशोदा में प्रयुक्त संधि का नाम, तो यशोदा में प्रयुक्त संधि है आपकी विसर्ग संधि। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टी, निम्नलिखित में से एक शब्द संधि की दृष्टि से अशुद्ध है, वो आपको बताना है कि कौन सा शब्द अशुद्ध है।
तो जो आपका तदुपरांत इसमें लिखा है वो अशुद्ध है संधि के हिसाब से, ठीक है। तदधन उपरांत तदुपरांत होता है, लेकिन यहाँ संधि के हिसाब से जैसे तदाकार है, तदधन आकार, तथापि, ततधन अपि, तथय, ये सब आपकी जो है वो सही संधि है, लेकिन तदुपरांत आपका गलत है। अगला है आपका अभ्युदय शब्द में कौन सी संधि आ रही है, तो अभ्युदय शब्द में आपकी यण संधि है। स्वर संधि के कितने भेद होते हैं, आप सभी को पता है कि स्वर संधि के पांच भेद होते हैं। स्वर संधि का उदाहरण कौन सा है, इनमें से जो शब्द आपको दिए गए हैं उसमें से रत्नाकर जो है वो स्वर संधि का उदाहरण है, ठीक है। रत्न आकर रत्नाकर। अगला है आपका व्यर्थ शब्द में किन वर्णों की संधि हुई है, तो इस प्रश्न का उत्तर होगा ई धन आ, इनको जोड़कर व्यर्थ बना है। घुड़दौड़ का सही संधि विच्छेद बताना है, तो घुड़दौड़ का जो सही संधि विच्छेद है वो है घोड़ा धन दौड़ घुड़दौड़। अगला है महोदय का संधि विच्छेद बताइए, तो महोदय का जो संधि विच्छेद होगा वो होगा महाधन उदय। तन्मय का सही संधि विच्छेद, तो तन्मय होगा तत् धन मय तन्मय। उद्धरण का सही संधि विच्छेद, तो उद्धरण का जब हम विच्छेद करेंगे तो होगा उत धन हरण उद्धरण। अगला है तेजोमय का सही संधि विच्छेद, तो सही संधि विच्छेद इसका बनेगा तेजः धनमय तेजोमय, विसर्ग संधि का उदाहरण है। राकेश का सही संधि विच्छेद बताना है, तो ये होगा राका धन ईश राकेश। अगला है आपका निरोग का प्रयुक्त संधि नाम बताइए, यानी निरोग में कौन सी संधि है, तो इसमें आपकी है निह धन रोग, यानी निरोग, ये विसर्ग संधि का उदाहरण है, ठीक है। निह धन रोग, तो ये बन जाएगा। उसके बाद अगला है निर्जन, निर्जन में कौन सी संधि है, तो सेम वही चीज़ है, निर्जन में भी वही है, निह धन जन निर्जन, तो ये भी विसर्ग संधि का उदाहरण है। अगला है वातानुकूल का सही संधि विच्छेद क्या है, तो वातानुकूल का सही संधि विच्छेद है वात धन अनुकूल वातानुकूल। ब्रह्मास्त्र का सही संधि विच्छेद बताना है, तो वो है ब्रह्मा धन अस्त्र ब्रह्मास्त्र। अगला है उच्छ्वास का सही संधि विच्छेद, तो इसका सही उत्तर होगा उत धन श्वास उच्छ्वास। प्रत्युत्तर का सही संधि विच्छेद, तो प्रत्युत्तर का जो सही होगा वो होगा प्रतिधन उत्तर प्रत्युत्तर। नमस्ते का सही संधि विच्छेद बताना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत परीक्षाओं में पूछा जाता है, और इसका उत्तर होगा नमः धनते नमस्ते। संतोष, संतोष का सही संधि विच्छेद, तो ये हो जाएगा सम धनतोष संतोष। उज्ज्वल का सही संधि विच्छेद बताना है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी उत धन ज्वल उज्ज्वल।
अगला है आपका विश्वामित्र का सही संधि विच्छेद बताना है तो ये होगा विश्वधन अमित्र विश्वामित्र। संगम का सही संधि विच्छेद तो संगम का होगा समधम गम संगम। स्वागत में कौन सी संधि है? तो स्वागत में आपकी यण संधि है, सुधन आगत स्वागत। भानुदय में प्रयुक्त संधि कौन सी है? तो वो है ऑप्शन बी, यानी कि दीर्घ संधि। भानु धन उदय भानुदय। सूर्योदय में प्रयुक्त संधि का नाम क्या है? तो सूर्योदय में आपकी गुण संधि है, सूर्य धन उदय सूर्योदय। हरिश्चंद्र में प्रयुक्त संधि का नाम आपको बताना है, तो हरिश्चंद्र में आपकी विसर्ग संधि है, हरिचंद्र, ठीक है, तो विसर्ग संधि आ जाएगी। अगला है आपका उच्चारण में प्रयुक्त संधि कौन सी है? तो उच्चारण में आपकी व्यंजन संधि है, उत धनचारण उच्चारण। उल्लेख का सही संधि विच्छेद बताना है तो वो होगा उतधन लेख उल्लेख। अगला है आपका अत्याचार का सही संधि विच्छेद बताइए, तो अत्याचार का सही संधि विच्छेद जो होगा वो होगा अति धन आचार अत्याचार। दिगंबर का सही संधि विच्छेद बताना है तो वो होगा दिक धन अंबर दिगंबर, यानी ऑप्शन बी। उड्डयन का सही संधि विच्छेद बताना है तो उड्डयन का सही संधि विच्छेद होगा उत धन डयनम उड्डयनम। निर्विकार में प्रयुक्त संधि का नाम क्या है? तो वो है विसर्ग संधि। सत्याग्रह में प्रयुक्त संधि का नाम बताना है तो सत्याग्रह में प्रयुक्त जो संधि है वो है सत्यधन आग्रह सत्याग्रह दीर्घ संधि, जो कि स्वर संधि में आपके आ जाएंगे। उसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है जो श्रावण है, श्रावण का सही संधि विच्छेद बताना है कि श्रावण का सही संधि विच्छेद क्या होगा, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी श्रौ धन अन श्रावण। उसके बाद है काव्योर्मी का सही संधि विच्छेद क्या होगा, तो काव्योर्मी का सही संधि विच्छेद होगा काव्य धन उर्मी काव्योर्मी। और आज की सीरीज का आपका last question, question number seventy five, satyagraha का सही संधि विच्छेद क्या है? तो सत्याग्रह का सही संधि विच्छेद है सत्य धन आग्रह सत्याग्रह। तो ये थे आपके आज के क्वेश्चंस। काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपको पता होंगे इनमें से और एक अच्छा revision आपका हो गया होगा। उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिला होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। अगले वीडियो में हम एक और चीज़ का फटाफट से revision कर लेंगे। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, तैयारी करते रहिए, खुश रहिए। मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।